स्वाध्याय टीवी नमस्कार डॉक्टर बाबसाहिब आम बेटकर ओपन युनिवरसिटी मा आप सवनू हाथिक स्वागत छे मधिकालीन साहित्य गुजराती साहित्य विशे जहरे आपने वाद करता होई है तो आपने अमना नरसी पूर्वे ना मधिकालीन गुजराती साहित्य ना स्वरूप हो छे एनी जहाखी करी जेट्टू साहित्य लखायो छे एनी जलक जोई हवे आपने वाद करवा जे रहा छे नरसी पूर्वे नी मधिकालीन गुजराती साहित्य नी कुरूतियो नी अपने जोईए तो मित्रो प्राग नरसी युग मा साहित्य तो गणू लखायू छे परन्तु तेमा बहु मोटो हिस्सो जैन साहित्य नो अने थोडो हिस्सो ए जैने तर साहित्य ना फाड़े जाये छे आजना युग नी जन आ साहित्य फक्त आनंद खातरज लखातू ना थी पण आ साहित्य लोक मानस नू घरतर करतू तेमने धार्मिकता अने श्रद्धाती एक बिजा साथे जूडी राकतू आ साहित्य द्वारा प्रजामा संसकारी ता अने लोक हित्कारी संसक्रूती नू घरतर थतू आव्यो जे आवी नर्सी युग पुर्वे नी मद्यकालीन गुजराती साहित्य नी आरंबकालीन केटली कुरूतियों नो परी चे आपने या जे मेडवाना चे तो आपने पहली कुरूती जोईए तो सवथी पहली आपने जोयू आगर ना लेक्चर्स माँ पर के हेम चंद्राचारीयन सवथी पहला अपना गुजराती जे आदनी गुजराती छे एनी ये पूर्वभूमी का छे एमा हेम चंद्राचारिय नी कृती एक खुब मोटो फाडो भजव्योज तो एनू आपने जोईए तो हेम चंद्राचारिय कृत सिद्ध हेम ना दुहा संस्कृत प्राकृत अपब्रंस समर्थ विद्वान आचारिय हेम चंद्राचार्य एमना सिद्ध हेम नामना प्रतिष्ठित व्याकरण ग्रंत मा अपब्रंस नू व्याकरण आपता उदारन तरीके आपेला गौजर अपब्रंस भाषाना लोक साहित्यनी ए प्रक्रेण दुहाओं ए जे प्राप्त एवू सर्प्रत्थम गुजराती काविर छे आ दुहाओं नू अइतियासिक सांस्कृतिक तैमज साहित्यक मुल्य गणू छे ततकालीन समाजना प्रेम सोर्यना जीवन मुल्योनी ते उटकट अभिव्यक्ती छे ततकालीन लोक मानस पर प्रकास पाड़ता आ लोक प्रचली दुहामा प्रेमनी उक्ती, श्रुंगार, सुभाशित कि कोई सनातन सत्य पण, मुक्त पणे आवे छे नायक नायिकाना प्रणै श्रुंगार, समाजमा प्रभर्ती वेश्या प्रुत्ती, कितलाक पवित्र प्रेम, बीरत्वना गोण गान, वेवारु जीवन, सद गोण सदाचार, बगेरे सद असद गुणोंनू आलेखन विवित दुहावमा प्रगट्थायु छे अपने एक दुहो जोई है, तो पुत्ते जाये कवण, गोण अउगोण कवण मुएन, जा बपी की भुणही चंपी जई अवरेन, एटले के बाब दादानी भुमी अन्य सत्रुओ वडे चंपाई, तो पुत्त्रना जन्म्याधी सोलाब, अने एना मर्याधी खोडची, आम तम्हें जोई सको जोओ के वीरस नी बाद चे, आजी बधा दुहा होचे, आतो एक उधारन मातर है तुँ, बड़ आजी बधा दुहा होचे, मा श्रुंगार अने वीरस ना आवातो अनेक दुहा हो, सिद्ध हैम ना गरंथ मा जोआ मड़े चे, अभुमी ना वाशियों नी पराक्रम शीलता अने रसिक तानू आ दुहा दर्शन करावे चे, दुहो दसमो वेद, एम जे केवायू छे, एने आ दुहा साचा साबित करे चे, हेम चंद्राचारिय संपादित आ दुहा ए गुजराती साहित्यनी प्रारंभनी लोक रदैनी वाणी चे, आ दुहा मुझे म साहित्यनी प्रथम प्रशादी समाजे, आमा केटलिक सोठी लोक साहित्यमा उत्री आवेला पन दुहा चे, लोकवाणी नी सरडता अने लागव साथे, मिठास वाडा आ दुहा ततकालीन समाज जीवन ना उल्लास ने निरुपे चे, दुहा मा एक बाजूती सरडता अने ल लागव चे, तो बीजी बाजूती सामर्थे, रशाक दता मर्मवेधकता होई चे, जैने परिणा में आ दुहा साहित्य, आपनी मुल्यवान साहित्य संपत्ती बने चे हवे मित्रों आपने बीजी कृती, जे मध्यकालीन साहित्य नीचे, जो ये, तो साली भद्रसूरी कृत, भरतेश्वर बाहुबली रास इस बिशन अग्यार सो पंचियासी मा रचायेली भरतेश्वर बाहुबली रास पाशा तथा रासना स्वरूपमा अभ्यासनी द्रश्टिये पण खुबज महत्वनी चे आकरूती दुहा, सोर्ठा, रोडा अने चौपाई जेवा मात्रा मेल छन्दो तथा गेई देशियो मा लखायेली चे आ रासानू कथा वस्तुमा तिर्थत कर गणाता व्रिशब देवना बेपुत्रो भरत अने बाहुबली वच्चेनू युद तेमज बाहुबली ना वेराग्य तप अने केवडद्नानी प्राप्ती एना प्रमुक्त स्थाने छे जैन समाज मा भरत अने बाहुबली नी कथा अत्तियंत प्राख्याद छे मित्रो एम जैनो मा प्रथम तीर्थंकर व्रिशब देवने भरत अने बाहुबली नामना वे पुत्रो हता व्रुशब्देव ना बीजा अठाणू पुत्रों पन हता पन व्रुशब्देवे मोटा पुत्र भरत ने राजगादी सौपी बीजा पुत्रों ने जेते प्रदेशों सौप्या अने पोते सैयम रत लिदू भरतने हवे थायूसू के भरतने चक्र वर्ती थवानी अभिलाशा जागी आयूत साड़ामा आप मेडे चक्र प्रगट थयू भरते दिग्विजई कर्यों पन आ चक्र आयूत साड़ामा पाछू फर्यू नै एना बाहुबली सिवाईना बीजा अठाणू भाईयोय एनी आन स्विकारी लिदी एनू प्रभुत्व स्विकारी लिदू बाहुबली एनी आन स्विकारवा तैयार नथी एम जानी भरत एकदम रोसे भराई चे भवा तानी मूच मर्डी ए बाहुबली नो प्राण लेवा रणे चड़े चे साथ आठ मैना बहुँ मोटी मानव हानी वाड़ू युद्ध खेला पची भरत ने बाहुबली द्वंद युद्ध द्वारा हार जितनो निवेडो लावा तैयार थाई जे हवे बनने वच्चे भुष्टी युद्ध थायू बाहुबली एमा चड़िया तो नी वड़ियो त्यारे क्रोधे भराई बाहुबली एना वड़े अखा कुण नो नास करवा विचार मांड़ियो वे नो तो क्रोध मा तो मानस कहीं पण करने परन्तु ए दरम्याना ज भरत पोतानों पस्ताव व्यक्त करयो एटले भरत मोटो भाई आतो एटले बाहुबली ए पस्तावा थी एक भाई जहरे पस्ताव करे तो बीजा भाई नू पड़ दील तो पिगड़े ने तो बाहुबली ए प्रभज्या लिदी त्यार बाद बाहुबली ए उग्र तपस चर्या परन्तु एने केवर्गनान प्राप्त ना थाय। कारण के तैने तपस चर्यानू पड़ अभिमान थाय। ए वखते एनी ब्राम्मी औने सुन्दरी नामनी बे बेनो तैनी पासायावी ने बोली वीरा गज थकी उत्रो गज पर केवर्ग न होय। अने आ वाक्य सांबड़तानी साथेज बाहु बली एनू अभिमान छोड़िय। एने केवर्गनान प्राप्त थाय। अहीं बाहु बलीनू चरित्र अत्यन सुन्दर इत्ते उप्षाविया पमा कवीने सफरता प्राप्त थायी छे। कवीनू भाषा प्रभुत्व वीर्रस ना वर्णनो मा जुआ मले छे। वर्णानू प्रास अने डिंगलना कवियो नी जेम वर्ण गोसनो यथोचित उप्योग आकरूतीने सरस बनावे छे। आकरूतीमा सुन्दर, जीवन्त, सचोट, सम्वादो जे। युद्ध, किल्ला, नगरना वर्णनो, व्यक्तिना नामो, भाषाने कारणे एनी महत्ता विसेश छे। अहीं मोटा भागना वीर रस, अने अंते वैराग्यानो रस, अने छेललें सांत रस छे। दोहा, सोठा, वस्तु, रोडा, ने चवपई, जेवा छंदो, तधा गेई देशियों अमह प्रयोजाया छे। गुजराती भाषाना इतिहासिक व्यक्रण माटेनी तैमज सांस्कृतिक इतिहास माटेनी महत्वनी घणी सामगरी आ रास्कृती माथी आपणने प्राप्त धाये छे। आ रास कृती जोया पछी, हावे अपने स्वरूपों जारे जोया तो रास पछी एक फागु करीने पण स्वरूप आउत्तूतुतूcular तमने याद जासे। चोत्रिसमा आचारिय पदवी अने ते पछी तेरसो चुम्माडिसमा तेवो एकाडधर्म पाम्या ते पहलाना गाड़ामा आक रूतिनी रचना थहेली होवानु अनुमान छे स्थुली भद्र विशयक फागु ओमा सौत्थी प्राचीन फागु जनेके वाई तो ए आचे पुत्र हता अत्यां स्वरूपवान अने कांतिवान स्थुली भद्र कामदेव जिवु रूप धरावता हता पाटली पुत्र नी प्रसिद्ध वरांगना कोशाना प्रेम मा पड़िने तो वो सत्तद बार वर्ज सुदी एना निवास थाने रया हता सक्टाल ना मरण पछी राजा एमने मंत्री पद अपतत पर हता परन्तु संसार उपर विरक्ती जागवा थी एमने संभूती विजय गुरु पासे जई अने दिक्षा लईली धेली गुरुनों आदेस लईने दिक्षा पछी कोसा नाज निवास थाने चतुर्मास गाडवा आव्या त्यागी औने विरक्त एवास थुली बद्र कोसा ने ज़ प्रतिबोध प्रमाणी ने पोताना अभिग्र एमने पूर्ण करी बताव्यों आ कथानकने जी जीन पद्मसूरिये 27 कड़ी ना टूका फागु काव्यमा निरुप्यू छे अमा एक कड़ी दुहानी अने एक कड़ी अथवातो एथी वधु कड़ी कविये रोडा नी प्रयोजा आयली छे फागु काव्यमा मोटे भागे बसंतनो महिमा गवायलो होई छे पड़ आ फागु काव्यमा स्थूली भद्र कोशा ना स्रुंगार प्रशंगोने कवी ये फागण ना नहीं परन्तु वर्षा रूतुमा गोठव्यों छे ये उनु कारण में इतलो तमें जानओ जो अब चतूर मास नीवा आता आवेस चातूर मास क्या रे करे वर्षा रूतुमा होई एतले आई वर्षा रूतुनू नीरुपण पन just आ एक एवू फागू काव्य छे के जहमा वर्सारूतुनू निरूपण करी श्रिंगार चेश्टाओ ए मासना परिवेश मा दर्सावाई छे। जो के कृतिनी अंतिम कडिमा फागू काव्यने कारणे खेला नाई चैत्रमासी एवू सूचन करवामा आव्यू छे। अहीं अलंकारो थी मंडित आ सौंधर्य वर्णन कवीनी रसिकतातो प्रगट करे छे। परंतु साथो साथ कवीना भाषा प्रभुत्व अने कवित्वने पण प्रगट करे छे। स्थूली भद्र एक महान जैन सादू धैगाया, सत्यावीश कडिना आनाना काव्यमा, फागू काव्यमा स्थूली भद्रना जीवन प्रसंगो साथ विभागमा वहची ने वर्णवामा आव्या छे। आकरूती ते युग संसार चीत्र दर्शावनारी रचना तरीके खुबज महत्वनी जे। काव्यना आहरंब जेटलो लाक्षणिक छे, एटलो जेनो अंत आपणने लाक्षणिक जणातो नथी। कोशाना संदर्यनु के वर्षानु वर्णन आ करूती एक आगवू रूप बक्षे छे। काव्यना अंते आउता कोशा अने स्थुली भद्र पच्चेना संवादो पात्रोचित अने आकर्शक छे। काव्यनी भाषा पण सरण, मदूर अने मनोहर छे। एरीते आस्तूली भद्र पच्चेना अने जैनेतर पच्चेना अने विलक्षन करूती छे। अने अनोखु अने उच्च कोटीनु काव्यनु स्थान आ करूती धरावे छे। हवे पच्चनी क्रूती आपने जुईये तो राज सेखर क्रूत नेमिनात फागू। मित्रो राज सेखर सूरी क्रूत नेमिनात फागू सने तेर सो उगणपचास मा रचायल धार्मिक फागू काव्य जे। नेमिनाथ अने राजी मती नी जैन धर्मनी जे अत्यंत प्रख्यात कथा छे एनुँ आधारईयाले वमावयो छे केंद्र स्थाने नैमिनाथ ना अने राजी मती साथे न थाई शकेला लगन अने वैराग्य प्रेरीत महा भिनिश क्रमण नो प्रशंग आ कवी नू कथा वस्तु जे चित दिये वैरागी एवा नैमिनाथ ने श्री कृष्णनी राणियों वसंतलीला रमाडी राजी मती एटले के राजूल साथे लगन करवा समझावे जे पड़ लगन करवा आवेला नैमिनाथ जानाईया ओना भोजन माटे वाडामा बांधेला पसुओने जुए जे अने अहिन सानी स्वयम स्फूर्णा जता नैमिनाथ वैराग्य ले छे उजरी अन्त पर्वत पर जई तप करी केवड गनान तेवो प्राप्त करे छे वस्तु अन्ते वैराग्य नुच्छे वच्चे लगनने निमित प्राणई रस निरुपायो छे नेमिनाथ ने लगन माटे मनाववानो प्रसंग राजी मतीनु सौंधरिय राजूलने करेलू नेमिनाथ नुटर्शन नेमिनाथ ना विरामा जूरती राजी मतीनु चित्र अहिन आपणने स्पर्थी जायेवो वर्णवायो छे वर्षान उवर्णन लयान वित पदावलियो अने सब्द चित्रात्मक आलेखनने कारणे आ फागू रचना समग्र परंपराओं माँ खूबज महत्वनी एक रचना तरीके साबित थाई जे आ रचना जोया पछी एक और फागू रचना आपने जो ये अने ये तो बहुँ विसिष्ट अने एकदम कलात्म करीते मद्यकाड माँ जो कोई कृती नुँ आलेखन थयू होई कोई कृती रचाई होई तो एवी कृती चे अगनाद कवी कृत वसंत विलास अगनाद क्रवी कृत वसंत विलास मा चोर्यासी कडीनु उत्तम सुरेक एवु फागू काब्य आछे एना रचना समय विशे अनेक अनुमानो थाया जे पण निश्चित पणे एनी रचना साल मडती न थी आ काब्यमा कवी स्चप्दोनी कर कसर कडी जाने जे पण एवी कर कसर के गमी जाये फागूनी प्रणाली का मुझे कवी मंगला चरण मा सरस्पती नी अर्चना करी तरत तज विशे नो आरंब करी दय चे एमा एक अधीर पथिक ने दोडतो बतावयो चे जे एनी पोश भात्रुकाने मलवा प्रोशित भात्रुकाने मलवा जयी रहो चे आदर्म्यान कवी पागू काव्यना मुख्य लक्षन रूप मनहर वसंद प्रशार नू वर्णन करे चे मिलन उत्सुक पथिकना दुर्भाग्यने विरोधिती उप्षावा कवी सुभांगी युगलोनी वन केलीनू आकर्शक वर्णन करे चे अनगनी मेठी आँखनी चे विरहता कामोनत युगलोनी वच्चे पिलापथिकनी विरहीनी पत्नी वेदना एक दम धारून लागे चे मन्थन एने सत्रूनी जिम प्रजाडी रहो चे ने सोशी रहो चे वी प्रलंब श्रूंगार माथी संयो संभोग श्रूंगार तरफ गती करवा मांगता काव्यना आ भाग साथेज एने पियोना आग्मना एंधान सूचक सुभक शुकन थवा लागे चे जांग फर्के चे, कागडो बोले चे, साथेज पिलो दोडतो पथिक आवी पहुचे चे, ने प्रिय मिलन थता एनो वीर भागे चे कवी अहीं फरीधी वन के लिनू श्रूंगार खचीत वर्णन करे चे, मंगल पुष्प संगारो सर जाई चे, ने रसिकाओना रास रचाई चे कोई हडवे थी पियुनी आख दाबे चे, तो कोई लाडमा पियुने कमड थी ताडन करे चे, कोई पियु संगे हिंदोडा जुले चे, तो कवी नो मुक्त जीवननो जे उल्लास चे, जे उभ्राई चे, ए साथेज असरू थाई चे, ब्रह्मर उपालंब काव्यत्वत्थी सभर आकरूती अन्योनक्ती काव्यने भारे मनोहर बनावे चे, आम एनू मंगलाचरण, वसंत आगमननी भुमीका, वन केली वन वर्नन, पिरह्नियोंनी बेदना, फरी वन केली द्रमर उपालंब, अने उपसाहार एमा आठ नानानाना खंड माँ वहचाई आगल भत्तू, वस्तू, साप्रमाण, सूशलिस्ट अने लागव युक्त चे, काव्यमा कविये एक पण अंगने सीथिल पडवा दिदू नथी, अने अतिविस्तारी पण बनावी दिदू नथी, आखाये काव्यनू कल्पन अने मूर्ती विधान भारे सुभग चे, बसंत मूर्ती नू जे, एम केवाई के अनी जे रीती रचना अचे, कुरूती ने, अदभूत रीते थाई छे, श्रंगार सोभन आलादक रुतू काव्य तरीके अने बतावे छे, त्या कोई सांप्रताइक तानो स्पर्स नती, आफ आगू काव्यनी विशिष्टता ए छे, के अह कोई नायक नायकाज नती, परन्तु संचार ना बधार असे उभराता अनेक नर्नारियोना वसंत विहार ने अहीं गावामा आव्यो जे, काव्यमा कविये मात्र वसंत रुतूनी जने इसाधे साते वसंत क्रीडानू पर, मनोहर वर्णन अर्था लंकारोंने मधूर रिते प बनावी छे, आम वसंत विलास मधिकालेन गुजराती साहित्यमा एक अनोखी भात पाड़तू, केसवहर चे धुरुना सब्दों मा अपने कहिये तो चमक चमक थती चांदर नी जे उकाव्य साबित थाए छे आप अछी नी आपने कृती जोईए तो विनैचंद्र सूरी कृत नेमिनाथ चतुस्पदीका आ कृती मा विनैचंद्र सूरी कृत नेमिनाथ चतुस्पदीका मा आ एक बार मासा काव्य छे तेमा नेमिनाथ स्वामी ये लगन पहलाज त्याजी दिधेली विरहनी राजकूरी राजी मती अने तेनी सक्खी वच्चे ना समवाद आलेखाया छे कवी ये उद्धिपक तरीके बारे मासनी प्रकूती नू वर्णन कर्यू छे अने परिणा में राजी मती एटले के राजूल उपर थती तनी असर वर्णवी छे नेमिनाथ ने राजी मती नी जैनों मा एज प्रसीदत कथा आपने आगड़ पन जोई एज कथाने अही नेमिनाथ ना विरहने कारणे वाग्र ता राजी मती ने अवसाधरन व्याथा थाई ए 40 कडियों मा चौपाई बंदने सहारे एकदम रसीक बानी मा आविरह काव्य मा राजी मती अने अनी सक्खीना समवादना स्वरूप मा असर खार करीते रजुकरवा मा आव्यू छे आप्यानी लाक्षाणिक ता ए छे के पहली अने छेल्ली कडि बात करता बार मास नी दरेकनी त्रोण त्रोण कडि रहे एक मास नी त्रोण कडि ना जुम्खा मा थी पहली कडि मास ना रुटूचीन होने वर्ण था ए मासमा राजी मतीनी नेमिनात माटेनी जंकना प्रगट करें बीजी कडी मा राजी मतीनी सखी राजी मतीने वास्वाशना पे जैने लई नेमिनात प्रत्य राजी मतीने अनराग थाई अने प्रेम विरनु दुख दूर थाई परन्तु साची प्रेमिकानी जेम राजी मती त्रीजी कडी मा नेमिनात माटेना प्रेमने वधारस पष्ट पणे द्रूड रयानू कई बतावे अन्य नेमिनात सिवाई बीजा सामे नजर करवानी पणे ना कहे आपणे ए जोयोतु नेमिनात नो ए फागु काव्य है तु अहीं बार मासा काव्य तरीक्या अनी प्रस्तु दिताई जे अन्य बार मासा नी जेम अहीं पण नाईकाना मुख माज सम्वेदन मुखी काव्य आत्मलक्षी बनावानो एमने प्रयास कर्यो जे आरंबना विराजन्य व्यथाना अने अन्तना सैयोग जन्य उपसमना भावने प्रक्टावामा कविये विविद अलंकारों उचीत तरक युद कल्तनाओ अने उचीत सब्दोद्वारा नीजी प्रतिभानू सुन्दर निदर्शन आपयो जे हवे आपने जे वात करवा जे रहा छे एक रूती छे असाईत क्रूत हनसावली इसवीशन 1361 मा जैने तर कवी असाईते आ क्रूती नी रचना करी छे चार घंड नी कूल 400 सित्तेर कडियो मा मात्रामेळ छंद मा लखायेली आ क्रूती नू कथा वस्तो कवी ये लोक कथा मा थी लीदू जे कथा मा पेठाण नगर ना राजा नर्वाहनने प्रसन करवा मंत्री मनकेशर कनकापूर पाटणना राजानी सुन्दर कूरी हनसावलीने समझावी तेना पूरुस द्वेश ने गाली नाखवा, तेना पूर्वभवनी पक्सी अउतार नी वार्ता करी नर्वाहन साथे हंसाओलीनु लगन करावेचे एटले वार्ता बे भवनी प्रेम कथानी छे पूर्वभवना पंखी, पंखेणीज आभवे नर्वाहन अने हंसावली तरीके प्रेम्थी पढ़ने चे त्यार पछी कथा ए हंसावलीना बै पुत्रों हंस अने वत्सनी चे ए अदपूत पराक्रम कथा अहीं आले खाई चे कथा मा हंस राज वत्स राज नी कथा मुख्य जे छता नाम कथा नू डाख्यू जे हंस आवली हंस वत्स पर तेमनी अपर माता लिलावती राणी काम मुख्द बने जे पण सफण न थता तेमने वन्मा लई मारी नाखवानों आदेस अफ़ा मा आवे जे चतूर्क मंत्री मनकेशर तेमने वन्मा जीवता छोड़ी दे जे बन्ने भाई राज बहार जवा इच्चे जे वन्मार्ग मा सर्पदनस्ती हंस मरी जाए जे बच्स तेनू सब जाड़ पर बांदी ने चंदन काष्ठी लेवा पासेना नगर मा जाए जे ए दर्म्यान गरूडना सपर्स्ती हंसनू जेर उत्री जता ते जीवतो थाई कांती नगर प्रती इभणी चालवा मांडे चे अने त्या आज कधन कबाडी ने त्या काम करवा रहे चे वत्स कांती नगर मा थी एक वेपारी न त्या थापन मुकी चंदन काष्ठादी लई पाछ्वा आवेचे ने comer on sin ये त्या न जोता कांकि ए तो लटकावी ने गलो छें त्या बांदी ने गलो छे तो एने त्या न जोता तेना पग ला जुएचे नगर ना वेपारी वत्स पर चोरी नू आल चड़ावी वदनी शिक्सा करेचे पन वद करावनारा नगर रक्षक तेने निदोस जानी बचावी लेचे वेपारी ना थापन पचाववाना पापने कारणे डुबी जता वाहां साथे वत्सने मोकलवा मा आवेचे वाहां साथे ते संकावती नगरी मा आवेचे त्या राज पुत्री चित्र रेखा तने स्वयम भर्थी पढ़ने चे राजाने ते नथी गमतु ते वत्सने मारवाना घणा प्रयत न करेचे पन तेनों अध्भुत बचाव धाएचे वत्स हंसने मलवानी इच्छा थी कांती नगर जाएचे वचमा वाहन वटी वैपारी नो पुत्र पुस्पदंत वत्सने दर्यामा फैकी देचे चित्र लेखाने परणवाते इच्छे चित्र लेखा सोकनू बहानू काडी लगन ठेलेचे समूद्र माथी बचेलो वत्स कांती नगर मां मालण ने त्यां आसरहिपामे चे आदरम्यान कांती नगर ना राजानो आ पुत्र देहान थता हाथे नी ये हंस उप जे कडस दोड़ता हंस राजा बने चे अन्ते वत्स चित्र लेखाने अने हंस ने मेडवे चे पची बनने भाईयों पेठन नगरमा जाई छे, माँ बापने मडे छे, आनंद प्रवर्ते छे, ए प्रसंग अने व्यक्तियों ना तथा जन समाजना वर्णनों अहीं खुबज धोन पात्ररित थायला छे पहला खंड माँ हंसावली अने नर्वाहनना लग्ननी अने बाकीना त्रोण खंड माँ यह युगलना जोडिया पुत्र वच्च राज अने हंसराज ना पराक्रमनी कथा आले खाई छे मद्र काड माँ हंसावलीनी कथा खुबज लोक प्रिय बनी हति कथा मा लीरावती ना सौंधर्य वर्णन बेडाए तदा हंसना सब उपर वच्चराज जे विलाप गीद गाई छे एमा असाईत नू कवित्व जड़के छे अदभुत रसने पण कथा मा असाईत यथा उकास गूती लई अनेरी जमावट करे छे क्रूती नो काव्य बोध मुख्यते चौपाई नो छे वच्चे वच्चे दोहरा वस्तू अगेरे मात्रामेर छण दो अहीं उप्योग मा लेवाई छे भासानी ध्रश्टिये क्रूती नी रचना जुनी पस्चिमी राजेस्थानी मा लखाये ली छे कथानो क्रमिक विकास, चरित्र चित्रन, वर्णन कलाने कारणे हंसावली मद्यकालीन गुझराती साहित्यनी महत्वनी रचना गणाई छे आपछि आपणे मद्यकालीन गुझराती साहितय नरसी पूर्वे नी कृत्यों मा जुई है तो, जैसेखर सूरीकृत, त्रिभुवन दिपक प्रबंध, 422 कड़ी नी रुपकात्मक अभिव्यक्तिती सपर, त्रिभुवन दिपक प्रबंध, जैसेखर नी अत्यंत महत्वनी रचना चे. मूर्ट संस्कृत मा रचायली प्रपोच चिन्ता मणी रचनाना करता एज पोते गुजडाती मा करेलोवा अनुबाद छे. आत्मा रुपी राजाने, मायाने, पोतानी जाड मा फसावी, तैनी प्रिय एवी चेतना राणी थी अने छुटो पाड़ेओ छे. पचीती एनी स्थीती आ रचना मा केंद्र स्थाने चे. त्रिपुवन दीपक प्रबंध, प्रबंध रचना नथी पण रूपक प्रधान काव्य चे. रूपक ग्रंथी मा मनुष्यना गुण, स्वभाव, आचार, विचार वगेरे अमुर्द भावने सजीवारोपन द्व बूर्त रूपे आपवामा आवे चे. त्रिपुवन दीपक एवो परमहंस रूपी राजा बुद्धी, बढ़, कड धरावे चे. ते अनाधी अनन्त चे. तनी राणीनू नाम चे चेतना. एक वार परमहंस राजा माया नामनी स्त्रीने जोई, एमा मुग दथाए चे. ने माया राणी एक थाए गया. परमहंस ने बंधन मा नाखी मन राजा थाए बैठो. मन राजा ने बे राणी, प्रवरुत्ती अने निवरुत्ती. प्रवरुत्ती नो पुत्र ए मो, अने निवरुत्ती नो पुत्र ए विवेक. मन राजा ने प्रवरुत्ती नी कान भंब् तेरना थी मोने एमणे राजा बनाव्यों. अने निवृत्ती नो जे पुत्र छे विवेक एन्हे देश बटो आप्यों. प्रवृत्ती ना पुत्र मोने राजगाधी प्राप्त तता ते अविद्या नामनी नगरी वसावे छे. मोहनी राणी नू नाम चे दूर्मती द्वारा काम, राग, ध्वेश ए त्रोण पुत्रो अने निंद्रा, अधुरूती अने हिंशा ए त्रोण पुत्रियों छे बनने आत्मा राम वनमा विमल बोध रूपी कुलपती नो लाब लिदो कुलपती यहमने अहियंत राजा पाशे लई जाये छे आ विवेक नी वाद चे तेमने विवेक ने पुन्य रंग पाटन नो राजा बनावे वसंत काले मोहनो पुत्र काम कुमार दिग विजय करता पुन्य रंग पाटन उपर चड़िया आवे छे त्यारे विवेके सैयम श्रीना स्वयंबर मा गयो होई छे नगर खाली हतु काम जिमोनो पुत्र चे एणे आ नगर पचावी पाड़ियो विवेके सैयम श्रीने वरीने पाछो आवे औने सत्रुन्जेई पासे विवेके ब्रह्मास्त्रती मोने मारीने हरावे आथी मन अने प्रवरुत्ती सोकातूर थाई गया मने विवेक ने राजिया आप्यू विवेके मन ने मोनी भ्रम्णा छोड़ी ओमकार मा स्थीर थाई परमानंद पामवानो अनुरोद कर्यो मन मोहने बुल्यो ने तेमने ध्यान अगनीमा प्रवेश कर्यो एटले के अगनातवास माथी चेतना हवे पाछी आवी पती परमहन्स ने समझाव्यो के माया मन मोनो नास थयो छे हवे तमे प्रकाशो परमहन्स परम प्रकास पाम्या परमहन्स त्रिबुवन राज्य पाछू मेडव्यो आ परमहन्स आतमाज जीवन छे एज कल्यान छे अहीं प्रस्तुत रूपक ग्रंथी मा आउता आ पात्रो जुदाल दा गुणों ना प्रतीक बनी रहे छे आ प्रकार नी रचनाओ ध्वारा धर्मोब देश सरण ताथी आपी शकाये छे परन्तु कोई कवार आ प्रकार नू निरुपण एकदम जड अने यंत्रवत बनी जवानों भाई चोककस रहे छे आ रचनामा सरुधी माडी ने अंत सुधी साध्यन सरण तार जडवाई रहे छे रस जडवाई रहे हो छे भारतिये ग्णानमार्ग नी काया अने आत्मा विशर्यक विगतो अहीं रुपाक्ष्रयों द्वारा आले खाई छे एना कर्तानों पांडित्य, भाषा, प्रभुत्व अने ग्णानमार्गी विचार धाराने अभिव्यक्ती अभवानों कोशल्य अहीं द्रश्टी गोचर थाई छे आ क्रुतीमा धर्म तत्वग्नान, रचना कोशल, भाषा, प्रभुत्व, काव्यात्म, तानी उँची कोटी जडवाई रहे छे क्रुतीमाना दुहा, चोपाई, वस्तु, छपपाई, जेवा मात्रामेड छंदो के जे गीतों मां सफळता दाखवी छे क्रुतीमानों रूपक रस्युक्त, तत्वयुक्त, अने कवतुक पूर्ण, लागव पूर्ण वर्णन छे केसव हर्ष दुहे, यथार थज कहुँ छे आ क्रुतीमाटे, कि आ एकज गूर्जर काव्यती आ जेइन कवी प्रथम पंक्तीनों साहित्यकार बने छे हवे आगड अपड़े जोईये क्रुती, तो भीम क्रुत, सदय वत्स वीर प्रबंद इस वीशन 410 मार चायली कथा मुलक साहित्यमा, कथा नक नी द्रष्टी अत्यंत महत्वनी आ जेइने तर कवी ब्रीम क्रुत, सदय वत्स वीर प्रबंद नी विशय सामगरी खुबज ध्यानहार यचे खुबज ख्यात, सदय वन्त सावड़ैं गानी, अदबूत रसिक लोक प्रिय प्रणई कथाने कवी भीम मात्रामेड, छंदो, पदो, तथा अक्षरमेड गृत्तो मा निरुपे छे प्राचीन परंपरित कथानक नो द्रष्टी पूत विनियोग, दुहा, सोर्ठा, चोपाई, छपपई, कुनड़िया इवा छंदो ने अनुसंगे अहीं थयो छे वच्चे वच्चे भाव संवेदनाने उटगाटित करती घीत रचनाओ पन प्रयोजाई छे सदेवन्त अने सावणिंगानी अदबूत रसिक लोक प्रिये प्रणई कथाने करताए पोतानी रिते कलात्मक ताथी अभिवेक्ती अर्पी छे कथामा अदबूत वीर अने श्रुंगार रसनी जमावट करवामा कवी भीमने सफडता प्राप्त थाई छे आ कथाना वर्णानो साहित्यनी ध्रष्टिये मद्यकालीन साहित्यमा एक अनोखी छबी अंकित करे एवा छे भासाविनियोग, वर्णनो अने संघस, पूर्ण, सम्वादों माधी कवी प्रतिभाना दर्शन धाई छे बित्रो आ पछिनी एक क्रुती छे हीरानन्द सूरी क्रुत विध्या विलास पवाडू इस्पिशन 149 रिसमा रचायली हीरानन्द सूरी क्रुत विध्या विलास पवाडू ए मद्यकालीन गुजराती साहित्यना इतिहास नी एक महत्वनी रचना छे विनैचेंद्र केवी रिते कर्मना परिणा में केवा कूड प्राप्त करे छे एनी पराक्रम गाथा एहीं केंद्र स्थाने छे ए रिते आ वीर प्रसस्ती प्रकार्नी काव्यरचना छे लवकिक कथानक एहीं जी रिते प्रयोजायू छे वच्चे वच्चे भाव सम्वेद्नाने अनुरूप अनुकूल घीतो साप्रास गद्य वचनिकाओनो विनियोग कविये कथा निर्मान कड़ानो अहीं परिचै कराव्यो छे विशय ने क्रमभद रिते क्रमशह विक्षावीने निरूपवानू कौशल्य पण ध्यानहार्य छे मदेकालीन कथा मुलक साहित्यमा विशय सामगरी अने अभिव्यक्तीने तरहाने कारणे आ रचना अत्यंत महत्वनी रचना बनी छे आ पची आपने जे रचना जुवाजी रहा छे है श्रीधर कवी श्रीधर कुट रणमल छंद कवी श्रीधर व्यासे, सित्तेल कडिमा रचेलू एतिहासिक प्रसंगने आलेकतू आ वीर रस्ती सभर काव्य छे एतिहासिक घट्नानू निरुपन करती आकरूती, आपना साहित्यमा जुदी जभात पाड़े छे रणमल छंद ए इडर ना राव, रणमल नी पराकरम गाथा ने वर्णवतू एतिहासिक वीर गाव्य छे इस विशन 340 मा इडर पर आकरमन करनार पाटन ना मुसल्मान सुबा ने आपेला सक्खत पराजईने आ काव्य मा अभिव्यक्ती प्राप्त थाई छे पाटन नो सुबो ए जफर खान ए पछिती सूल्थान मुजफर थायो छे के मीर मलिक मुजफर ते विशे विद्वानों मा थोड़ा मदबेद हजुपन छे आ मुसल्मान सुबा नो खजानो एक वार मोडा साथी पाटन जतो हतो त्यारे राव रणमले तेने लूटी लिदो आथी पाटनना सुबा ए क्रोधे भराईने इडर पर चड़ाई करी छे सुबाए इडर नी तड़ेटी मा पड़ाव नाखी लूटे लो खजानो पाचो सौपी देवा कहन मुकल्य पड़ाणो रणमल नमबाने बदले युद्ध माटे तैयार हतो सुबाए इडर नी तड़ेटी ना गाम मा भांगी लूट आदरी एडर रणमल ने युद्धाओ गड़ पर थी नीचे उतरिया मुसल्मान अने राजपूत सेना वच्चे तक्षण खून खार युद्ध जाम्यो राजपूत युद्धाओना प्रहारो थी ठाकेला हारेला मुसल्मानों पाछा भागवा लागया सुबो पोते पन पाटेन ने रस्ते नासी छूटियो मुसल्मान आक्रमणने खाड़नार अने तेने भारे सिकस आपनार रणमणनी आ पराक्रम गाथा चारे भाजू प्रस्री रही काव्यनी भाषा अर्वी फार्सी सब्दो थी भरपूर छे चंद एटले अक्षर आजे चंद छे एजानवों मेत्रों बहुँ जरूरी छे चंद एटले अक्षर के मात्रा मेड़ना नियम्ती बनेली कवीता व्रुत्त चंद मां रच्चायला स्त्रोतो ध्वारा देवोनी स्तूती करावे छे ते उपर थी अने पवाडा अने स्लोको ना सम्मान भाचक अर्थ न अचंद सब्द बने हो छे सामान्य रिते चंद रचना एक चंद मां जो होई पण अपवाद रणमड चंद मां देशी अने गीत अने चंद एम त्रोणे नू मिश्रण जुआ अमडे छे वी रसने अनुकुड ओजस्वती पदावली अने अक्सर मेड वृत्तों नो उप्योग अही थयो छे श्रीदर व्यासनू संस्कृत भाषानू दान काविय पदावली मां ठेर ठेर डोकिया करे छे कवी नी शैली प्रोड अने ओजस्वी छे महत्वना अितिहासिक प्रशंग ने आलेकती रचना तरीके अने भाषा विनियोग ने कारणे एनू मुल्य शव विशेस छे कवीता, इतिहास, काविय बंद अने भाषा एम चतूरविद मेड द्रुष्टिये ते उपकारक बंती आ रचना मद्यकालीन गुर्जराती साहित्यम केवड मृत्यूनो पैगाम आपनारू, परलोक नू गान गानारू अने धर्मा भिमोक न हतू एवी प्रतीती करावेशे अनके आपने जोयू क्यागर नी जिटली पन रचनाओ छे, ए बधी रचनाओ मां मोटे भागे धर्म उबदेश आपती होई, धर्मनी साथे चूडाया एली होई छेले कथा मां प्रणाई, श्रूंगार बधू जावे, पन छेले उपसम तो आवेज, ने मोटे भागे जैन जे करूतियों छे, एमां तो खास एउधाए, तो एथी विशेश, आ रणमर छन्द जे कथा छे, ये जुदी पड़े छे अपड़े बिजी एक क्रूती जोईए, अब्दूर रह्मान क्रूत संदेशक रासक, संदेशक राक्षक भाषानी द्रश्टिये उत्तर गोजर अपब्रंस काल नी रचना छे गुजराती भाषा मां मुस्लिम कव्योय पण लाक्षनिक प्रदान कर्यू छे, एनी प्रतिती अब्दूर रह्मान क्रूत संदेशक रासक करावे छे चौदमा सतक्मना अंतिम दाइकामा रचायली आक्रूती बसो 23 कडीमा वी प्रलंब श्रूंगार नू निरूपन करती सुन्दर कावे रचना छे रचनानू कथानक खुब च्टूपू छे, विजईनगर वासी विरणी नाईका कोई पतिक खंभात नो छे ए जणाता खंभात मा रहता पुताना पती ने तेनी साथे संदेशों मोकलावे छे आ प्रकारे आश्रूंगार खचित सुमधूर रासरचना कावे गुणो थी समरुद दूत कावे उहवा उपरांत रुतू कावे पन छे विरारसना मेग दूतना अनुकरण रूप दूत कावे उनी प्रणालिकामा पोतानी आगवी छाप छोड़ दू आ कावे मध्यकालीन गुजराती कावे अने संस्कृत कावे प्रणालिकाना किटलाक तत्वो नो शमावेश करे छे नाईकाना पती प्रेमनू अने विराभावनू आलेखन अने पतिकने मुखे खंबात नगरनू करायलू वर्णन ध्यान खेंचे तेवुझे कोईपण प्रकारना धर्मना बढ़गन वगरनी आ आखी रचना मा भाषा छंद अने रस अलंकार उपरनो कवीनो कावू प्रशस्य कोटीनो छे आखा काव्यमा प्रयोजयली भाषा चारनी डिंगलनी पूर्व भुमिकानी अपब्रेंश प्रकारनी छे जी मध्यकालीन गुचराती नरसी पूर्वेनू साहेत तेशे पाँ घणी बधी कृतियो रचाये छे एक कृतियो नो अपने आ परिचय मेडवी रहा छे ए परिचय मा हवे आगणी एक कृती जोईये तो कवी मानेक्य सुन्दर सूरी कृत पृत्वी चंद्र चरित पृत्वी चंद्र चरित आ समय गाड़ा दर्म्यान लखायेली घद्र कृतियो मानी सौथी महत्वनी कृती बनाये जे भरत्षेत्र ना मरहठ देश मा पठीनपूर नगरी मा पृत्वी चंद्र ना में प्रतारपी राजा रहतो हातो एक रात्र एने स्वपन आव्यों एमा एक देव भाड़ा आवी एना कंठ मा वर माड़ा आरोपी ने अलोब थाई गई आस वपन जाने साकार थवानू जहोई तेम बीजे दिवसे अयोध्या नगरी नो एक दूत राजसभामा आव्यों तैने पृत्वी चंद्र समक्स कौशल देश अयोध्या नगरी त्याना राजा सौमदेव औने तैनी पूत्री रत्नमंजरी नी प्रसंचा करी अने राजकूरी ना स्वयमवर नी तैने जान करी पृत्वी चंद्र पोता नी विशाड सेना साथे रत्नमंजरी ना स्वयमवर मा जवानी कड़ियो मार्गमा श्रीपती नामना वनिकने बचाववाना उद्देश शती तैने पद्मपूर्णा राजा समर केतू साथे युद करी अने अने पराजे आप्यो बन्यने दुखी जोई पृत्वी चंद्रे तैमने उपदेश आप्यो अने तैमने दिक्साली दी राजा पृत्वी चंद्रे आगळ प्रयाण करियो अने ते अयोध्यामा आवी पहुँचिया अनेक देशना राजा ओ स्वयमबर मा आव्या हता रत्न मंजरी ये पृत्वी चंद्रे अने तैना राज्यानी प्रसंसा साम्डी तैने वर माड़ा पेरावी देदी अने थोड़ा दीवस अयोध्यामा राजा रए हो आ समयधर रम्यान राजा सौमदेव साथे पृत्वी चंद्रे त्याना पधारेला तीर्थंकर धर्मनात पासे धर्मवदेश साम्डव ए पछी पृत्वी चंद्र रत्न मंजड़ी ने लईने पहिठन पूर आव्यों रत्न मंजड़ी महिदर नामना पुत्र ने जन्मा आपेशे पृत्वी चंद्रे गणा लांबा समयचुदी राज कर्यों एक दिवस, कनड देशना राजाये पहिठान पूर पर चड़ाय करी, पृत्वी चंद्रे सैना तैयार करी, पोते हाथी पर बैसी रणक्षेत्र तरफ चालेो, परन्तु तैने आत्म चिंतन करता जणायों के आ बहार ना एक दुस्मन करता देनो अंदर नो रहेलो, काम क्रोध रागनी पन घणा दुस्मनों अजू जीत्वाना बाकी छे, एक पुताना मन आत्मानी एने त्या परिचय थयो, के मनमा रहेला जे दुस्मनों छे, एने हराबाना तो जू बाकी छे, चिंतन माथी तैने केवल ग्नान लादियो, दुस्मन राजा पन सांत थैई सर्णे आव ए पची पोताना पुत्र महिधर ने राजगादी सोंपी पृत्वी चंद्र साधू बनियो, आ गध्य कथा वास्ता आपणने ते समय ना सुखी संपन अने सब्रुद समात जीवन नों चित्र प्राप्त थाई जे, आउ प्रांत ततकाली इन रूडियो औने मान्यताओनू पण दर्शन करावे जे, एनू कवतुकरस कथा वस्तू, जन्म जन्मान तरोनी चमतकार भरी वातों, चमतकारीक भरेला मनोहर सब्ता आलंकारों अने अर्था आलंकारों नी समगर क्रूती साहित्य तत्वनी कोटिये पहुची जाये जे, मानिक्य सुन्दर सूरी ने गुज जराती भाषानी कादंबरी बनवाने बद्धे धर्म कथा बनी जाये जे, वार्ता अंतर्गत आउनार कथाओ और चमतकार पूर्ण प्रसंगों पन धर्म उपदेश ना उपदेश जे गोठवा एला जे, ते खुबत सुन्दर जे, स्थाल काड और व्यक्तित्वना जे चि प्रेमबर ना वर्णनों पन काव्यात्मक छे, अलंकार भैभव, लई हिंडोड, आरोव अवरोव अने गध्यनी सुन्दर सप्त शेया थी गध्य कथा काव्य समीभाशे छे, लांबा लांबा समासो लेखकनी गध्यक्षमताना धोतक छे, आम श्रुंगार, वीर, अद्भ अने उप्समना सांत रस्नों आस्वाद अहीं प्राप्त थाये छे, परन्तु आम छता आकरूती ना आंते, निरुपातो धर्मनों जैजैकार, आखारे तो आकरूती ने पण धर्मकताज बनावी देछे आम, मित्रों मद्यकालेन गुजराती साहित्य, गध्य साहित्यमा प्रुथ्वी चंद्रचरित्रनु स्थान खुबज महत्वनु छे, गध्यस्वरूपनी मुडभूत तासीर नों अहीं थी आपणने परिचय प्राप्त थयो होई, एनी महत्ता आ करणे सविसे स्वधी जा मित्रों, मद्यकालेन गुजराती साहित्यमा आरंबे जैन कव्योए तथा जैनेतर कव्योए जे महत्वनु प्रदान कर्यु छे, जैन कव्योनु वहिविद्य पूर्णा अने विपूल मात्रामा जे प्रदान छे, तथा जैनेतर कव्योनु पन सत्वशील प्रदान छे, ए अहीं स्पस्ट थायू छे, आपने यहीं जोई शक्किये छिए, के आपने तो थोड़ एक नाम मात्र जे विसेश अने विसेश्ट रचना हुआ थी एनो परीचयी मेड़े पने इवी तो असंख्य क्रूतियों जाइन अने जाइने तर आ काल दर्म्यान रचाहेली आपने हित्ते रचाहे उछे, एनो आछो पात अड़ों पनस्पस्ट ख्याल चौकस मड़ेओ हसे